Hello everyone, most welcome to layer 3 education. और आज मैं आपको CGTET जो आपका एग्ज़ाम भी आगे बढ़ चुका है जैसा कि आपको पता है, ठीक है, और इसके लिए हम अभी एक क्रैश बैच शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्रैश बैच आपके CGTET के लिए होगी और आपको पता है आपका एग्ज़ाम मिनिमम एक महीना कम से कम लगेगा। और हमने जो आपका कोर्स बनाया है ये भी आपका आप देख लीजिए, ये थर्टी डेज़ का कोर्स है और इस कोर्स में पूरा बताया हुआ है कि क्या-क्या आपको पढ़ाया जाएगा, आपकी वोकेबलरी जो भी आपका सिलेबस है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हमने इसको कंप्लीट करा है, ठीक है। ये आपका कोर्स है और पूरा थर्टी डेज़ का बैच है और इसका जो क्रैश बैच का फ़ी है ये हमने केवल और केवल रखा है आपका सेवन नाइन्टी नाइन, जो कि पहले था नाइन नाइन नाइन, ठीक है। तो ये आपका कोर्स रहेगा थर्टी डेज़ का, ठीक है, और ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसके लिए आप मुझे जो है व्हाट्सएप पे मैसेज कर दें तो मैं आपको ये पीडीएफ भी दे दूंगा और पूरी जानकारी जो है वो बता दूंगा। ये देखिए, ये कोर्स पहले था नाइन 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 का और अभी हमने इसको सेवन नाइन नाइन कर दिया है। आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर दें, nine seven five three seven four double nine eight six. आपको लिखना है CGTET join, ठीक है। दूसरी चीज़, इसमें आपके ग्रामर के साथ साथ पूरी वोकेबलरी भी, सॉरी ग्रामर के साथ साथ आपकी जो पेडागोगी है वो भी पूरी कवर होगी, मतलब grammar plus vocabulary plus pedagogy, ठीक है। चलिए, तो ये बहुत ही इजी वे में आपको मिल जाएगा। और शुरू करते हैं हम पहले क्वेश्चन के साथ में। देखिए, ये क्वेश्चन आपका वोकेबलरी से लिया हुआ है, ठीक है। आपके एग्जाम में आपको पता है कि वोकेबलरी भी है आपकी, इसमें ग्रामर भी है और साथ ही साथ में आपका पेडागोगी भी है। पहला क्वेश्चन आपको पूछा है कि easily persuaded to believe something, और चार ऑप्शन दिए हैं गुलीबल, नोटोरियस, विमसिकल और साथ में क्यूरियस, ठीक है। तो देखिए, यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है परसुएडेड। परसुएडेड का मतलब होता है किसी को अपने जाल में फंसाना, किसी को परसुएड करना। परसुएड करना मतलब एक तरह से उसको मनाना, है ना, जैसे किसी भी बात के लिए मना लेना, राजी कर लेना, ठीक है, तो वो होता है परसुएड। तो ये वर्ब है जो कि आपको याद रखना है क्योंकि आपके एग्जाम में ये वर्ड पूछा जा सकता है। तो परसुएड का मतलब होता है किसी को मनाना या किसी को बहलाना, फुसलाना या अपने जाल में फंसा लेना। तो जब हम किसी भी व्यक्ति को ईजिली मना सकते हैं टू बिलीव समथिंग, किसी भी चीज़ पे बिलीव करने के लिए, तो उसको क्या बोला जाएगा? तो उसका सही जवाब होगा गुलीबल, ठीक है। गुलीबल जो है ये इसका मतलब होता है एक तरह से देखा जाए तो मासूम। क्या होता है? मासूम। इसके मैं आपको सिनोनिम यहाँ पर बता देता हूँ। गुलीबल के सिनोनिम होते हैं इनोसेंट। क्या होता है इसका सिनोनिम? इनोसेंट। या फिर इसको हम और क्या बोल सकते हैं? इसको हम बोल सकते हैं N A I V E, naive. और एक इसको हम क्या बोल सकते हैं? क्रेडुलस। ये दो तीनों वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इनको अच्छे से याद रख लीजिएगा कि गुलीबल का मतलब होता है इनोसेंट, नेव या फिर क्रेडुलस, ठीक है। तो ये तीनों वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक इसको एक इडियोमेटिक एक्सप्रेशन में बोला जाता है एज ग्रीन एज ग्रास, मतलब कि बिल्कुल घास के जैसा मासूम, एज ग्रीन एज ग्रास। बोलो, इतनी बात समझ में आ गई आपको। तो गुलिबल जो होता है, गुलिबल का मतलब क्या होता है? इनोसेंट, नेव, क्रेडुलस, या फिर इसको मैं एक और बोल सकता हूँ चाइल्ड लाइक, मतलब कि लाइक अ चाइल्ड। बोलो, यहाँ तक कोई दिक्कत? दूसरा वर्ड जैसे कि नोटोरियस दिया है, तो नोटोरियस का मतलब आप लिख लो कॉपी में। नोटोरियस का मतलब होता है फ्लेग्रेंट। फ्लेग्रेंट का मतलब क्या होता है? फ्लेग्रेंट का मतलब होता है कुख्यात, जो कुख्यात अपराधी आपने सुना होगा, तो वो होता है आपका नोटोरियस, मतलब कि फ्लेग्रेंट। अगला वर्ड आपको दिख रहा है क्यूरियस। क्यूरियस का मतलब होता है, आपको पता है, एक्साइटेड होता है इसका मतलब, ठीक है। क्यूरियस का मतलब क्या होता है? एक्साइटेड होता है। एक सेकेंड, हाँ, तो क्यूरियस का मतलब, अच्छा विमसिकल का क्या होता है? तो विमसिकल का मतलब होता है पेक्यूलियर। क्या होता है? पेक्यूलियर। ये पूरी वोकेबलरी आपको बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाएंगे, यहाँ तो हम क्वेश्चन सॉल्व करा रहे हैं तो आपको इसलिए मैं शॉर्टकट में बता रहा हूँ। तो विमसिकल किसको बोलते हैं? विमसिकल मतलब the person who is different to normal, जो मतलब नॉर्मल से अलग होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं पेक्यूलियर, मतलब डिफरेंट टू नॉर्मल। बोलो, बात समझ में आ गई आपके? तो easily persuaded to believe something, ये आपका क्या हो जाएगा? गुलिबल, नोटोरियस, गुलिबल, और गुलिबल के सिनोनिम इनोसेंट, नेव, क्रेडुलस और चाइल्ड लाइक, ठीक है। नोटोरियस का मतलब फ्लेग्रेंट, फ्लेग्रेंट का मतलब कुख्यात होता है, और क्यूरियस का मतलब होता है एक्साइटेड। क्या होता है? एक्साइटेड। और विमसिकल का मतलब क्या होता है? विमसिकल का मतलब होता है एक तरह से पेक्यूलियर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाते हैं गाड़ी, और अगला वर्ड है आपके सामने दूसरा, वेरी ईगर और क्यूरियस टू हियर और सी समथिंग। मतलब जब आप किसी भी चीज़ को सुनने के लिए या किसी भी चीज़ को देखने के लिए बहुत ज़्यादा क्यूरियस हैं। क्यूरियस का मतलब क्या होता है? क्यूरियस का मतलब होता है जब आप बहुत ही ज़्यादा क्या हैं, एक्साइटेड हैं। तो इसका मतलब होता है, इसका मतलब क्या होता है? चार ऑप्शन दिए हैं, फ्रूगल, लेविश, एगोग या नेव। तो इसका सही जवाब होगा एगोग। एगोग का मतलब होता है एक्साइटेड। तो जैसे आपको कभी बोलना है कि यार मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, तो आप वहाँ पे बोल सकते हैं कि I am all agog to see you, I am all agog to see you, मतलब कि मैं तुमसे मिलने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो एगोग का मतलब होता है when you are very eager और क्यूरियस टू हियर समथिंग और सी समथिंग। बोलो, ठीक है। अगला वर्ड है आपके पास में जैसे कि फ्रूगल। तो फ्रूगल का मतलब क्या होता है? फ्रूगल का मतलब होता है who spends money very economically, मतलब कि जो बहुत ही इकोनॉमिक तरीके से पैसा खर्च करता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं फ्रूगल, ठीक है। तो frugal that means the person who spends money very economically, इसको हम क्या बोलेंगे? फ्रूगल बोलेंगे, ठीक है। लेविश किसको बोलते हैं? लेविश का मतलब होता है who spends too much money, जो बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा करता है, who spends too मच मनी, जो ज़्यादा पैसा खर्चा करता है इसको बोला जाता है लेविश। अच्छा, एक वर्ड होता है नेव। नेव अभी बताया था मैंने आपको, गुलीबल। गुलीबल का मतलब क्या होता है? गुलीबल का मतलब होता है मासूम। बोलो क्लियर है यहाँ तक? चलिए अगला वर्ड देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि the person who is different to normal, उसको क्या बोला जाएगा? तो देखिए चार ऑप्शन दिए हैं। गुलीबल का तो हमको याद है कि गुलीबल का मतलब होता है नेव। अगला वर्ड है थ्रिफ्टी। थ्रिफ्टी का मतलब होता है who spends money very economically, तो ये आपका हो जाएगा थ्रिफ्टी। और अगला वर्ड है आपका पेक्यूलियर। तो पेक्यूलियर का मतलब होता है डिफरेंट टू नॉर्मल। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि रजनीकांत सर का नाम आपने सुना होगा कि Rajinikanth has a peculiar style. Rajinikanth ji की स्टाइल कैसी है? रजनीकांत जी की स्टाइल है पेक्यूलियर। पेक्यूलियर का मतलब होता है डिफरेंट टू नॉर्मल। जैसे कि आपने देखा होगा कि नॉर्मली जो लोग, एक सेकेंड, नॉर्मली जैसे दूसरे हीरो हैं अपने साथ अजय देवगन साहब, अजय देवगन साहब बीड़ी सिगरेट पीते हैं तो वो बिल्कुल आराम से लगा के और उसके उनके हिसाब से पी लेते हैं। लेकिन रजनीकांत साहब जो है वो आपने देखा होगा पहले तो भाई सिगरेट है उसको हवा में उछालेंगे, फिर वो ऊपर जाएगी, फिर वहाँ से माचिस वाचिस नीचे से जाएगी, ऊपर लगेगी, इतने देर में आसपास जो तीनों चारों जो वो गुंडे वगैरह होंगे उनको निपटाएंगे, उसके बाद में फिर वो मुंह में आएगी और ये सीन खत्म। तो भाई ये क्या है यार? तो ये स्टाइल है भाई, peculiar style, and that's that makes him successful. Why Rajinikanth is successful? Because of his peculiar style, ठीक है, क्योंकि उनकी स्टाइल जो है वो पेक्यूलियर है, बिल्कुल डिफरेंट टू नॉर्मल, नॉर्मल से अलग है। उसी वजह से आज वो आदमी क्या है, वो आदमी आज सक्सेसफुल है। तो पेक्यूलियर का मतलब होता है who is different to normal, ठीक है। इसके सिनोनिम की अगर हम बात करें तो पेक्यूलियर का सिनोनिम होता है एक, याद रख लेना ये बहुत ज़्यादा आता है, एबरेंट, ठीक है। एबरेंट को आप कैसे याद रख सकते हो? जैसे कि आपने ऋतिक रोशन का नाम सुना होगा, तो जो ऋतिक रोशन है उन Hrithik Roshan has an aberrant finger. Hrithik Roshan की जो उंगलियां हैं वो कैसी है? बोले कि एबरेंट है, he has an aberrant finger. Aberrant finger why? Because he has six finger in a hand, but we have we have only five finger in a hand, so that's why Hrithik Roshan has an aberrant finger. तो एबरेंट का मतलब होता है डिफरेंट टू नॉर्मल, ठीक है। तो ये वर्ड आप याद रख लेना। तो क्या पढ़ा आपने अभी? आपने पढ़ा पेक्यूलियर। तो पेक्यूलियर का जो ये मतलब हो गया एक तरह से, वो क्या हो गया साहब? तो पेक्यूलियर का मतलब हो गया डिफरेंट टू नॉर्मल, या फिर इसको हम क्या बोल सकते हैं? इसको हम बोल सकते हैं aberrant, A B E double R A N T. Aberrant का मतलब भी क्या होता है? सेम ही होता है, ठीक है। और भी इसके सिनोनिम है, इसको आप एबनॉर्मल बोल सकते हो, मतलब डिफरेंट टू नॉर्मल बोल सकते हो। इसको आप इसेंट्रिक भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? इसेंट्रिक। देखिए वोकेबलरी का मजा तभी है कि जितने भी वर्ड हमारे सामने हैं हमको वो बहुत अच्छे से आते हैं, तो वो होता है वोकेबलरी। वोकेबलरी का मतलब ये नहीं कि हाँ टाइम पास, टाइम पास नहीं करना, या तो करो या फिर मत करो। अगला वर्ड आपके सामने ये रहा स्क्रीन पर, who spends money very economically. अब देखिए there are three types of person.
आपने एक मूवी देखी होगी हेरा फेरी, तो हेरा फेरी में तीन लोग आपने देखे होंगे। एक देखा होगा आपने अक्षय कुमार, एक देखा होगा आपने सुनील शेट्टी और एक देखा होगा आपने परेश रावल। तो ये जो अक्षय कुमार होता है ये इसमें क्या होता है, ये होता है लेविश, ठीक है। तो लेविश के नीचे लिख देता हूं मैं अक्षय कुमार, क्योंकि ये ज़्यादा खर्चा करता है, ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा करता है। दूसरा सुनील शेट्टी होता है जो कि होता है वेरी इकोनॉमिकली, जो कि कहलाते हैं हम थ्रिफ्टी। थ्रिफ्टी का मतलब होता है जो बहुत ही इकोनॉमिक तरीके से खर्च करता है। तीसरा होता है आपका परेश रावल। तो ये जो परेश रावल होता है ये होता है आपका क्या, माइजर। माइजर का मतलब होता है स्टिंगी, स्टिंगी का मतलब होता है कंजूस, ठीक है। तो ये तीनों वर्ड आ, आप आराम से याद रख सकते हो। देखो तीन कौन कौन थे, पहला भाई अक्षय कुमार। अक्षय कुमार क्या है, बोले अक्षय कुमार यार लेविश है यार। क्यों? बोले कि who spends too much money यार, बहुत पैसा खर्चा करता है वो तो, हैं बाबू भैया तुम्हारे दो लाख के तीन लाख करवा दूंगा मैं। तो who spends too much money, जो बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा करता है उसको क्या बोलेंगे हम, लेविश बोलेंगे। और क्या इसको यहाँ पे क्या पढ़ा था हमने, ये देखो लेविश। दूसरा था हमारा सुनील शेट्टी भाई। सुनील शेट्टी को क्या बोलेंगे हम, तो सुनील शेट्टी को हम बोलेंगे भैया तू तो थ्रिफ्टी है यार। क्यों थ्रिफ्टी है? Because you spends money very economically, तो बहुत ही इकोनॉमिक तरीके से पैसा खर्चा करता है, तो उसको हम बोल देंगे यार यू आर थ्रिफ्टी, ठीक है। और तीसरा था हमारा कौन भाई, परेश रावल। तो परेश रावल को हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे परसीमोनियस। बोले यार तू तो कि परसीमोनियस है यार, क्यों परसीमोनियस क्यों बोल रहे हो मेरे को? Because you always tries to save money, क्योंकि तुम तो हमेशा पैसे को बचाने की कोशिश करते हो। You always tries to save money, तो उसको हम क्या बोल देंगे, उसको हम बोलेंगे परसीमोनियस। बोलो बात समझ में आ गई होगी आपके। चलो आगे बढ़ाते हैं गाड़ी, थोड़ा सा आपको अंधेरा दिख रहा होगा, कोई बात नहीं, अभी उजाला कर देंगे हम लोग। चलो एक सेकंड, थोड़े से मेरे को, हाँ एक मिनट वेट करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब आपको उजाला दिख जाएगा, ठीक है। तो कितने हो गए आपके, देखो पहला आपका अक्षय कुमार हो गया, ये आपका लेविश, ठीक है। दूसरा आपका सुनील शेट्टी, ये थ्रिफ्टी बोलेंगे इसको, और थ्रिफ्टी के अलावा इसको एक और क्या बोल सकते हैं अपन, इसको एक और बोल सकते हो आप लोग फ्रूगल, ठीक है। तीसरा आपका परसिमोनियस का मतलब होता है tries to, always tries to save money, और इसी को हम बोल सकते हैं माइजर। माइजर का मतलब क्या हो जाता है, माइजर का मतलब होता हो जाता है कंजूस। बोलो यहाँ तक कोई समस्या? आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड एक और देख लेते हैं। The person who spends too much money, मतलब जो बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा करता है। तो अभी पढ़ा हमने कौन, बोले कि अक्षय कुमार, क्या है ये, बोले लेविश है। तो इसको और क्या बोल सकते हैं, तो इसको एक और हम बोलते हैं एक्स्ट्रा वेगेंट। क्या बोलेंगे, एक्स्ट्रा वेगेंट। ये देखो आप एक्स्ट्रा वेगेंट, तो एक्स्ट्रा वेगेंट का मतलब क्या हो जाता है, who spends too much money.
बोलो कोई समस्या? अच्छा, स्टिंगी, स्टिंगी तो अभी बताया मैंने, परेश रावल स्टिंगी है, बिकॉज ये क्या है, ये यार बहुत कंजूस आदमी है यार। ट्रस्टफुल तो आपको पता ही है और एक्साइटेड भी आपको पता है, ठीक है। तो बताइए ये आपको वीडियो कैसा लगा, मुझे इसमें कमेंट करके ज़रूर बताएं आप कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बताया आपके सी जी टेट का हम अभी क्रैश बैच चालू कर रहे हैं, जिसमें आपको इंग्लिश ग्रामर मैं पढ़ाऊंगा और english pedagogy जो है वो आपको हमारे सोनाली मैम पढ़ाएंगे, ठीक है। और इसकी ये थर्टी डेज़ का बैच होगा जिसमें आपकी पूरी इंग्लिश अच्छे से कवर करवा दी जाएगी Chapter wise, और फीस केवल हमने रखी है मात्र सेवन नाइन नाइन, और ये है only for C G TET, C G TET का कोर्स होगा इसमें, ठीक है, जो कि थर्टी डेज़ का रहेगा, ठीक है। चलो, तो ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, और इसी टाइप से आपका डेली वीडियो आप देखते रहिए इस पर, ठीक है। Thank you so much.